हेलो और वल्कम बाग टू अल्फा ड्रेडर दिस इज सागर दोस्तों इंडिया में अगर आपको बिटकोईन बाइ करना है या क्रिप्टो कॉरंसेज में ट्रेडिंग करनी है इंडिया रूपीज में आपके बैंक अकाउंट के जरी है तो वह आप वोजीरेक्स में कर सकते हो उसके लिए step 1 आपको वोजीरेक्स पर अकाउंट बनाना पड़ेगा अकाउंट केसे बनाना है उसका मैंने वीडियो बनाया है लिंक डिस्क्रिप्चन में है अकाउंट बनाने के बाद step 2 आपको उसमें पैसे deposit करना है उसका भी मैंने वीडियो बनाया है और deposit करने के बाद आप Wojrex में bitcoin buy कर सकते हों, other cryptocurrencies buy कर सकते हों और trading भी कर सकते हों कैसे हैं वही मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये वीडियो एक complete trading tutorial हैं इस वीडियो में मैं आपको Wojrex के सबी features के बाहरे में बताने वाला हूँ और lieo trading करके दिखाने वाला हूँ तो आएए देखते हैं दोस्तों Wojrex का application open करने के बाद हमारे सामने ऐसा interface open होता है नीचे हमें 4 options मिलते हैं info, markets, orders और funds पहला option है info इसमें हमें Wojrex की latest updates, contest और new listing की information मिलती है दूसरा option है markets इसमें आप trading करते हों उपर आपको कुछ options मिलते हैं USDT, BTC, INR, STF और P2P अगर आप USDT में trade करना चाते हों तो USDT पे click करना है नीचे आपको coins की list मिलती हैं इन coins को आप USDT से buy और sell कर सकते हों इसमें बहुत सारे coins हैं तो जिस coin को आप buy करना चाते हों trade करना चाते हों वो direct आप search कर सकते हों यहां search के icon पे click करके हैं अगर आपको bitcoin से trading करनी है तो BTC पे click करना है अगर आपको Indian rupees में trade करना है तो INR पे click करना है लेकिन INR में आपको compares मिलते हैं trading के लिए तो better हैं कि आप INR से पहले USDT या BTC लोग और उससे trading करो STF और peer-to-peer थोड़ा अलग type का trading है तो उसका में अलग से video बना दूँगा यहां आपको एक star का option मिलता है यह आपके favorite coins की list है जिन coins को आप watch list में रखना चाहते हों जिन coins में आपने trade लिया है या investment की है उनको आप इस list में add कर सकते हो coins के आगे आपको star का option मिलता है star पे click करोगे तो वो आपके इस favorite list में add हो जाएगा इससे आपको उन coins को track करने में आसानी होगी दोस्तो तीसरा option है orders इसमें आपके open orders दिखते हैं और trading history दिखती है और चोता option है funds इसमें सबसे उपर आपके total portfolio का balance शो होता है उसके नीचे आपका INR में कितना balance है वो दिखता है और नीचे आपके coins का balance दिखता है दोस्तो अब तक मैंने आपको Wojirex के सभी features और options के बारे में बताया और उन options का क्या use है वो मैंने आपको explain किया अगर आपको समझ में आया तो इस video को like कर देना अब मैं आपको live trading करके दिखाता हूँ किसी भी coin को buy के से करना है और sell के से करना है वो मैं आपको बताता हूँ step by step दोस्तो मेरे पास USDT है तो मैं USDT में trade करूँगा अगर आपके पास bitcoin है तो आप bitcoin में trade कर सकते हो और अगर आपके पास INR है तो आप INR से पहले BTC या USDT buy करना और उससे trading करना तो दोस्तों trading करने के लिए हम market के option में जाएंगे और हमें USDT में trade करना है तो USDT पे click करेंगे अब ये हमारे सामने USDT के pairs है हम इन coins को USDT में buy या sell कर सकते हैं अब मुझे इसमें से SXP coin buy करना है तो मैं SXP पे click करूँगा आपको जो coin buy करना है आपको उसमें click करना है click करने के बाद आपके सामने ऐसा interface open होगा नीचे आपको 5 options मिलते हैं charts, orders, buy, sell, trade और buy chart के option में आपको उस coin का chart show होता है दूसरा option है orders इसमें आपको buyers और sellers की orders show होते हैं left side में green color में buyers के orders हैं और right side में red color में sellers के orders हैं तीसरा option है buy sell इसमें आपको buy करने का interface मिलता है और sell करने का interface मिलता है चोता option है trades इसमें आपको market की trade history show होती है और last option में आपकी trade history और आपके open orders show होते हैं दूस्तों हमें SXP coin buy करना है तो हम buy sell के option पे click करेंगे हमारे सामने एसा interface open होगा यहां हमें दो चीज़े enter कर दी है price और amount यहां already current price आती है और मैं current price पे ही buy करना चाहता हूं उसके नीचे हम amount enter करेंगे हमें कितने coins buy करने हैं या फिर यहां आपको एक आसान option मिलता है नीचे आपका USDT का balance show होता है और उसके आगे कुछ percentages है मतलब आपके balance में से आप 25% के coin खरीदना चाहते हो 50%, 75% या 100% के coin खरीदना चाहते हो मैं 100% पे click करता हूं तो मेरे पास जितना balance है उसमें कितने coins में खरीद सकता हूं वो यहां पर automatic आ जाएगा तो दोस्तो price और amount चेक करके buy पर click कर देंगे उसके बाद confirmation के लिए हम इस arrow को left to right slide करेंगे फिर हमारी order लग जाएगी दोस्तो SXP हमने buy कर लिया है funds के option में आपको SXP का balance दिख रहे हैं जो भी coin आप buy करोगे funds के option में आपको उसका balance दिखेगा दोस्तो buy के से करना है वो मेंने आपको बता दिया अब देखते हैं sell के से करना है मेरे पास SXP coin है हम इसे sell करेंगे पहले हम markets पर click करेंगे फिर यहाँ पर SXP search करेंगे और SXP पर click करेंगे click करने के बाद हमारे सामने ASA interface open होगा फिर हम buy sell के option पर click करेंगे और यहाँ पर sale choose करेंगे sell करने के लिए दो चीज़े enter करनी है price और amount यहाँ पर automatically current price रहती है मैं current price पर sale करना चाहता हूँ तो इसे एसा ही रहने दूगा नीचे हमें amount enter करनी है अगर हमें आधे coin sell करने है तो 50% पर click करेंगे और अगर पूरे coin sell करने है तो 100% पर click करेंगे फिर sell के option पर click कर देंगे उसके बाद confirmation के लिए हम इस arrow को left to right slide करेंगे तो हमारी sell order place हो जाएगी order complete होने के बाद हमारे SXP coins sell हो जाएगे और हमें USDT मिल जाएगे तो दोस्तों आप देख सकते हो मेरे SXP coins sell हो गये है और मेरे funds में USDT का balance दिकरा है दोस्तों इस तरीके से आप वजिरेक्स में trading कर सकते हो I hope आपको सारी चीज़े समझ में आये होगी अगर कोई question या query हो तो नीचे comment करके पूछ सकते हो तो दोस्तों अगर इस वीडियो से आपको help हुई है तो आप इसे like करें और ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे comment section में comment करके जरूर बताईए और अगर आपका कोई friend bitcoin या cryptocurrency में trading करना चाता है इंडियन rupees में तो उसे आप ये वजिरेक series recommend कर सकते हो thank you so much in this words signing out Sagar